एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है बिहार पुलिस के लिए प्रैक्टिस टेस्ट नंबर टू आ चुका है। चलिए आप सब अटेम्प्ट करेंगे, पर इससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और एक लाइक कर लें। शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। मैं प्रत्येक क्वेश्चन और ऑप्शन के बाद 10 सेकंड के बाद आंसर बताऊंगा, तो आप सब कॉपी पेन लेकर बैठ जाएं और टेस्ट अटेम्प्ट करें। पहले क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर गंगा, दूसरा है यमुना, तीसरा है कावेरी और चौथा है परुसनी। अटेम्प्ट करेंगे, प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम में आया हुआ है। तो पहला का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर परुसनी। दूसरा है जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर त्रिशाल, दूसरा है ऋषभदेव, तीसरा है महावीर और चौथा है चेतक। अटेम्प्ट करें, ये भी क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर कौन थे ये आपको बताना है। तो दूसरा का सही आंसर हो जाएगा दूसरा नंबर ऋषभदेव। तीसरा नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून को रखा गया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर पांचवी, दूसरा है आठवीं, तीसरा है दसवीं और चौथा है बारहवीं। बताना है भारतीय संविधान के किस अनुसूची में दल बदल विरोधी कानून को रखा गया है। मतलब कोई भी पार्टी का व्यक्ति जैसे कांग्रेस में है तो वो कभी बीजेपी में शामिल हो जाता है, कभी बीजेपी का आदमी कांग्रेस में शामिल हो जाता है। तो आपको बताना है कि इस इस प्रावधान को किस अनुसूची में रखा गया है। चलिए अटेम्प्ट करेंगे, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। तो तीसरा का सही आंसर हो जाएगा तीसरा नंबर दसवीं। चौथा है, भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था? यानी भाषा के आधार पर किस राज्य का गठन हुआ है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर आंध्र प्रदेश, दूसरा है राजस्थान, तीसरा है कर्नाटक और चौथा है केरल। अटेम्प्ट कीजिएगा, भाषा आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ है ये आपको बताना है। तो चौथा का सही आंसर हो जाएगा पहला number Andhra Pradesh. Andhra Pradesh is right answer. Question number पांचवा है, क्षुद्र ग्रह किन कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर बुध और पृथ्वी, दूसरा है मंगल और बृहस्पति यानी जुपिटर, तीसरा है पृथ्वी और मंगल, चौथा है अरुण और वरुण। अटेम्प्ट करेंगे, क्षुद्र ग्रह किन कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। ये क्वेश्चन एनसीईआरटी से लिया गया है और मैं क्लास सिक्स का ज्योग्राफी का एनसीईआरटी शुरू कर दिया हूँ, उसका पहला वीडियो भी आ चुका है, आप जाकर देख लेंगे क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। फिलहाल पांच का सही आंसर हो जाएगा आपका दूसरा नंबर मंगल और बृहस्पति। तो उसमें काफी अच्छे ढंग से वीडियो के जरिए भी समझाया गया है कि क्षुद्र ग्रह एक्चुअल में होता क्या है। चलिए छठे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दूध से क्रीम निकालने में किस बल का प्रयोग होता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अपकेंद्र बल, दूसरा है अभिकेंद्र बल, तीसरा है पास्कल का नियम, चौथा है इनमें से सभी। दूध से क्रीम निकालने में आप देखे होंगे घर में जो कभी कभी आ, उसको राउंड घुमा घुमा करके निकाला जाता है जिससे घी निकलता है। तो आपको बताना है सिक्स का सही आंसर क्या होगा। दूध से क्रीम निकालने में किस बल का प्रयोग होता है ये आपको बताना है।
ये सब मैं एनसीईआरटी में पढ़ा चुका हूँ, एनसीईआरटी साइंस में। तो सिक्स का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर अपकेंद्र बल। अपकेंद्र बल is the right answer. Question number सातवां है, क्रिकेट में गेंद को कैच लेते समय खिलाड़ी का अपने हाथ को पीछे की ओर खींच लेना यह न्यूटन के किस गति नियम पर आधारित है? आपके ऑप्शन है पहला नियम, दूसरा है तीसरा नियम, तीसरा ऑप्शन है दूसरा नियम और चौथा है सभी नियम। चलिए सोचकर बताइए, क्रिकेट में गेंद को कैच लेते समय खिलाड़ी हाथ को पीछे क्यों करते हैं, ये किस नियम पर आधारित है, आपको ये बताना है। तो सात का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीसरा, दूसरा नियम। आठवां है, निम्नलिखित में से किस देश में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अमेरिका, दूसरा है जर्मनी, तीसरा है स्पेन और चौथा है फ्रांस। निम्नलिखित में से किस देश में गदर पार्टी की स्थापना हुई थी, ये बताना है आपको। तो एट का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर पहला America. America is the right answer. Ninth number question है, चंपारण में तिनकठिया प्रथा का मतलब क्या था? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर तीन बटे बीस भूभाग पर नील की खेती करना, दूसरा ऑप्शन है तीन बटे उन्नीस भूभाग पर नील की खेती करना, तीसरा है तीन बटे अठारह भूभाग पर नील की खेती करना, चौथा इनमें से कोई नहीं। चंपारण गांधी जी का पहला आंदोलन था, 1917 में हुआ था, बिहार के चंपारण जिले में हुआ था। तो आपको ये बताना है कि ये एक्चुअल में था क्या। तो तिनकठिया प्रथा का मतलब था ऑप्शन नंबर पहला सही आंसर होगा तीन बटे बीस भूभाग पर नील की खेती करना। चलिए दसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार करके कहाँ भेजा गया था? तो 1942 के समय पे भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था, तो उस टाइम इन्हें जो है आ, किस जेल में रखा गया था ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर कैंप जेल, दूसरा है हजारीबाग जेल, तीसरा है भागलपुर जेल और चौथा है बांकीपुर जेल। अटेम्प्ट कीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है हिस्ट्री का। तो 10 का सही आंसर हो जाएगा option number four Bankipur jail. ग्यारहवां क्वेश्चन है, मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी होनी चाहिए? आपके ऑप्शन है 40, दूसरा है 60, तीसरा है 50 और चौथा है 25। अविश्वास प्रस्ताव किसके खिलाफ आता है? तो सरकार के खिलाफ आता है। जैसे कि अभी थोड़े ही दिन पहले हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ आया था, तो कांग्रेस पार्टी ने किया था। तो कितने लोगों का सपोर्ट चाहिए, तो वही आपको बताना है। अगर इतने लोगों का सपोर्ट मिल जाता है तो वो अविश्वास प्रस्ताव को एक्सेप्ट कर लेते हैं लोकसभा के अध्यक्ष, जो कि अभी वर्तमान में ओम बिरला हैं। तो ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर थर्ड पचास। पचास लोगों ने हाँ भर दी और नरेंद्र मोदी के खिलाफ उनके नौ साल के कार्यकाल में ये दूसरी बार अविश्वास प्रस्ताव आया था। चलिए बढ़ते हैं twelve number, India's struggle for independence पुस्तक के लेखक कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है हिस्ट्री के। पहला ऑप्शन है ताराचंद, दूसरा है एस एस सेन, तीसरा है आर सी मजूमदार, चौथा है Bipin Chandra. India's struggle for independence पुस्तक के लेखक कौन है, आपको ये बताना है।
तो ट्वेल्व का सही आंसर हो जाएगा four number Bipin Chandra. Bipin Chandra is the right answer. तेरहवां प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर वॉशिंगटन डीसी, दूसरा है रोम, तीसरा है दिल्ली और चौथा है मास्को। आईएमएफ के बारे में पूछ रहा हूँ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में पूछ रहा हूँ। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ है ये आपको बताना है। What is the right answer of question number thirteen? तो तेरह का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर वॉशिंगटन डीसी, जो कि यूएसए में है। फोर्टीन नंबर है, विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर एम्पियर, दूसरा है वॉट, तीसरा है वोल्ट, चौथा है ओम। एसआई मात्रक आप सब याद कर लेंगे, बहुत सारा क्वेश्चन इससे आ सकता है आपके एग्जाम में, मतलब बहुत सारा नहीं, एक दो तो आ ही जाता है। तो प्लीज़ आप कम से कम तीस पैंतीस जो आ, बहुत इंपॉर्टेंट है उसको आप याद कर लीजिए। तो विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है आपको बताना है। तो फोर्टीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा volt. Volt is the right answer. Fifteen number question है, पूना समझौता का उद्देश्य क्या था? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर हिंदू मुस्लिम एकता, दूसरा था दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देना, तीसरा है राजाओं को विशेषाधिकार देना, चौथा है शैक्षिक सुधार। पूना समझौता का उद्देश्य क्या था यह आपको बताना है। चारों ऑप्शन आपके सामने, अटेम्प्ट कीजिए। फिफ्टीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, दलित वर्ग को प्रतिनिधित्व देना। सिक्सटीन नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा हार्ड है। काराकोरम, लद्दाख एवं जास्कर श्रेणी किस हिमालय के अंतर्गत आते हैं? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर ट्रांस हिमालय, दूसरा है बृहद हिमालय, तीसरा है लघु हिमालय, चौथा है शिवालिक हिमालय। बताइए काराकोरम, लद्दाख एवं जास्कर श्रेणी किस हिमालय के अंतर्गत आते हैं? अगर आपको हिमालय के तीन पार्ट समझ में नहीं आ रहे होंगे तो ये क्वेश्चन बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि हिमालय को भी तीन भागों में बांटा गया है। फिलहाल सिक्सटीन का सही आंसर हो जाएगा पहला number trans Himalaya. Trans Himalaya is the right answer. Seventeen number question है, पित्ताशय में उपस्थित पथरी निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रभावित करता है? यानी अगर आपके पित्ताशय में पथरी हो तो ये जो आप फूड लेते हैं उनमें से कौन सा ऐसा भाग है जो आपको पाचन में प्रभावित होता है, पचने नहीं देता है? तो आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर प्रोटीन का, दूसरा है वसा का, तीसरा है कार्बोहाइड्रेट का और चौथा है न्यूक्लिक अम्ल का। जल्दी से बताएंगे सेवनटीन का सही आंसर क्या है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो सेवनटीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा वसा का। अठारहवां क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्य के कार्यकारी शक्ति राज्यपाल में निहित होती है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर अनुच्छेद एक सौ चौवन, दूसरा अनुच्छेद एक सौ छप्पन, तीसरा अनुच्छेद एक सौ अंठावन और चौथा अनुच्छेद एक सौ साठ।
तो राज्यपाल की शक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत निहित रहती है, यह आपको बताना है। राज्य के कार्यकारी शक्ति राज्यपाल में निहित होती है किस अनुच्छेद के अंतर्गत? तो 18 का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर आर्टिकल 154 यानी अनुच्छेद एक सौ चौवन। उन्नीसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें उष्मा का स्थानांतरण संवहन द्वारा होता है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर ठोस एवं गैस, दूसरा है गैस एवं द्रव्य, तीसरा है ठोस एवं द्रव, चौथा है इनमें से कोई नहीं। बताएंगे निम्नलिखित में से किसमें उष्मा का स्थानांतरण संवहन द्वारा होता है। अब ये संवहन सब जो वर्ड आता है ये आपको अच्छे ढंग से पढ़ना पड़ेगा, तभी तो आप क्वेश्चन को टैकल कर पाएंगे। आप पढ़ते नहीं हैं और डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव बनाने बैठ जाते हैं, यही दिक्कत है और आपसे क्वेश्चन बनता नहीं है। तो प्लीज़ आप अच्छे से एक एक किताब को, एक एक चैप्टर को पढ़ें और मेरे चैनल पे बहुत कुछ पढ़ाया जा रहा है तो आप उसको देखें जा करके। एनसीईआरटी कोई मजाक वाला बात नहीं है, एनसीईआरटी को अच्छे ढंग से किया जाता है, तो प्लीज़ आप अच्छे से देखेंगे। फिलहाल 19 का सही आंसर हो जाएगा सेकेंड नंबर ऑप्शन गैस एवं द्रव्य। बीसवां है, किस व्यक्ति ने गांधी जी से स्वयं चंपारण आने एवं वहां रैयतों की दयनीय अवस्था देखने का अनुरोध किया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर राजकुमार शुक्ल, दूसरा है भूपेंद्र नाथ बसु, तीसरा है जयप्रकाश नारायण और चौथा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो चंपारण आने के लिए जो चंपारण सत्याग्रह हुआ था, जिसका पहले आप क्वेश्चन अटेम्प्ट किए तिनकठिया वाला, तो वो किन्होंने आमंत्रित किया था गांधी जी को, ये आपको बताना है। तो ट्वेंटी का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर राजकुमार शुक्ल। नेक्स्ट है ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन, तत्बोधिनी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर केशव चंद्र सेन, दूसरा है देवेंद्र नाथ टैगोर, तीसरा है राजा राम मोहन राय, चौथा है द्वारका नाथ टैगोर। अटेम्प्ट करेंगे, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई है ये आपको बताना है। What is the right answer of this question, question number twenty one. तो 21 का सही आंसर हो जाएगा पहला नंबर केशव चंद्र सेन। बाईसवां है, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर गृह मंत्री, दूसरा है वित्त मंत्री, तीसरा है भारत के प्रधानमंत्री और चौथा है भारत के राष्ट्रपति। ये तो इजी क्वेश्चन है, काफी बार मैं बात भी किया हूं इसके बारे में। तो 22 का क्या आंसर होगा, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं ये आपको बताना है। तो नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं भारत के प्रधानमंत्री, यानी option number third is the right answer. 23 number question है, नीति आयोग की स्थापना किसके स्थान पर की गई थी? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर जनधन योजना, दूसरा है योजना आयोग, तीसरा है विश्वकर्मा योजना, चौथा है जल समाधान योजना। तो नीति आयोग किसके स्थान पे आया था आपको ये बताना है, मतलब किस योजना को समाप्त करके नीति आयोग को लाया गया था ये आपको बताना है। तो 23 का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दूसरा नंबर योजना आयोग। 24 नंबर क्वेश्चन है, यूक्रेन के मुद्रा का क्या नाम है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर हरियाणवी, दूसरा है रूबल, तीसरा है जलोटे, जलोटी होगा, जलोटा लिख, जलोटी, चौथा है रुपये।
तो बताएंगे यूक्रेन की मुद्रा का क्या नाम है, क्योंकि यूक्रेन रूस ये काफ़ी दिन से न्यूज में है तो आ सकता है। जैसे मैं पिछले वाले सेट में इसराइल का दिया था क्योंकि इसराइल न्यूज़ में है, तो यूक्रेन की मुद्रा का ना, नाम है पहला number Hryvnia, Hryvnia is the right answer. चलिए आज के टेस्ट का आखिरी क्वेश्चन देखते हैं। आइए 25 नंबर देखते हैं। 25 नंबर क्वेश्चन है, इसराइल की सीमा किस देश के साथ नहीं लगती है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर मिस्र, दूसरा है इराक, तीसरा है लेबनान और चौथा है सीरिया। बताना है इसराइल की सीमा किस देश के साथ नहीं लगती है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो 25 का सही आंसर हो जाएगा आपका दूसरा number Iraq, Iraq is the right answer. तो ये थे बिहार पुलिस का set number practice test number 2 जो कि समाप्त होता है। ऐसे ही हम सब डेली 25 क्वेश्चन का टेस्ट करेंगे। टेस्ट से आपको ये पता चलेगा कि किस सेक्टर में कमी है और किस सेक्टर को सही ढंग से कर लेना है, क्योंकि अगले 2 महीने में आपका एग्जाम होने वाला है। तो प्लीज़ आई रिक्वेस्ट यू अच्छे से पढ़ेंगे आप सब। और एनसीईआरटी को सोर्स मान करके एनसीईआरटी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ आप सबके लिए, उसको आप सब जरूर देखें, उससे काफ़ी प्रश्न आएंगे, चाहे भूगोल के हों या फिर विज्ञान के। अभी भूगोल और विज्ञान चलेगा, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स ये सब बाद में मैं करवाऊंगा, क्योंकि ये दोनों से ज़्यादा प्रश्न बनते हैं एनसीईआरटी में। चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और एक लाइक कर लेंगे। Thank you so much, bye bye and take care.